नमस्कार दोस्तों, ConcePT King में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमने GEOGRAPHY GHATNA CHAKRA की बुक स्टार्ट की थी और जिसमें हमने कुछ चैप्टर को पढ़ा था। देखिए, हमने पहला चैप्टर को अच्छे से कंप्लीट किया था वीडियो में और सेकंड चैप्टर को हम पढ़ रहे थे और सेकंड चैप्टर से भी हमने दोस्तों पहला और दूसरा ये दो सेगमेंट हमने कंप्लीट कर लिए थे। आज इस वीडियो में हम थर्ड दक्षिण एवं मध्य भारत की पर्वत श्रेणियों एवं पहाड़ियों को क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की क्या टेंडेंसी प्रकृति रहती है और क्वेश्चन को किस प्रकार से हमें टैकल करना होता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो सेकंड चैप्टर है भारत का प्राकृतिक विभाजन है और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है जिससे हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए, जो सेकंड वाला था उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, इसको तो हम पढ़ चुके थे, लेकिन जो थर्ड वाला है उसको हम, हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये जो चैप्टर है ये हम ओपन कर लेते हैं इसको, थर्ड चैप्टर। ये देखिए, ये वाला जो चैप्टर है बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि दक्षिण जो भारत है या मध्य भारत है उनकी पहाड़ियों को हम इसमें डिस्कस करेंगे और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये वाला। तो स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए, पहला क्वेश्चन जो है वह है निम्नलिखित में सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रृंखला कौन सी है? तो सबसे प्राचीनतम श्रृंखला दोस्तों अरावली है और अरावली एक अवशिष्ट पर्वत का भी उदाहरण है। इसका हम एक्सप्लेनेशन को भी एक बार पढ़ लेते हैं। अरावली कहाँ पर स्थित है इसको हम देख लेते हैं। अरावली श्रेणी गुजरात के पालनपुर से लेकर राजस्थान एवं हरियाणा से होकर दिल्ली तक लगभग 800 किलोमीटर की लंबाई में फैली है। इसका निर्माण प्री कैम्ब्रियन काल में हुआ था, इसको ध्यान में रखना है। दूसरा जो इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट है वह है सर्वोच्च चोटी इसकी कौन सी है? गुरु शिखर। तो अरावली पर्वत श्रेणी सबसे प्राचीनतम है और ये कहाँ तक विस्तारित है? गुजरात से लेकर और दिल्ली तक ये विस्तारित है। इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। इसको आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए जो सेकंड क्वेश्चन है, देखिए ये भी क्वेश्चन रिपीटेशन है। पिछले साल के क्वेश्चन को सोल्व करने का ये सबसे इम्पोर्टेंट या सबसे महत्वपूर्ण बेनिफिट यह होता है कि हमें एक तो क्वेश्चन की प्रकृति का पता लगता है, दूसरा हमें पता लगता है कि कौन से क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते हैं। उन क्वेश्चन के इर्द गिर्द ही हमको घूमना होता है, उनके आसपास ही हमको तैयारी करनी होती है। तो पढ़िए, भारत के निम्नलिखित पर्वत प्रणालियों में कौन सबसे प्राचीनतम है? तो अरावली पर्वत श्रेणी सबसे प्राचीनतम है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधोलिखित में कौन सी पर्वत श्रृंखला भारत में प्राचीनतम है? तो उसका राइट आंसर है अरावली। अरावली पर्वत श्रेणी सबसे प्राचीनतम श्रेणी है। अरावली श्रेणी किस राज्य में स्थित है? अरावली श्रेणियाँ देखिए चार ऑप्शन आपके सामने है, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा। तो आपको अच्छे से पता है जो अरावली पर्वत श्रेणी है वह आपकी राजस्थान में स्थित है। तो हिमाचल प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा इन तीनों में दोस्तों नहीं है। राजस्थान, गुजरात से लेकर राजस्थान और आपके हरियाणा और ये दिल्ली तक विस्तारित है इसका क्षेत्र। तो उसका राइट आंसर है ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत की प्राचीनतम पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो चार ऑप्शन आपके सामने है, अरावली, हिमालय, शिवालिक, विंध्याचल। तो सबसे इम्पोर्टेंट या सबसे प्राचीनतम पर्वत श्रेणी है वो अरावली है। यह एक अवशिष्ट पर्वत का भी उदाहरण है। अवशिष्ट का मतलब होता है दोस्तों इस पर्वत का अपक्षय अपरदन के माध्यम से इतना ज़्यादा अपक्षय अपरदन हो चुका है, ये अब बिल्कुल ही मतलब समाप्ति की कगार पर है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो अरावली पर्वत श्रेणी एक अवशिष्ट पर्वत भी है और प्राचीनतम पर्वत भी है। और इसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर। गुरु शिखर इसकी सबसे ऊंची चोटी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अरावली श्रेणियों की अनुमानित आयु है। तो उसका राइट आंसर है 570 मिलियन वर्ष। ये आपको ध्यान में रखना है। और देखिए ये I S pre 2001 में पूछा गया है, तो 570 मिलियन वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश में निम्नांकित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीनतम है? तो आपको बताना है हिमालय का पर्वतीय क्षेत्र, उत्तर भारत का विशाल मैदान, भारतीय प्रायद्वीप पठार, पूर्वी तटीय मैदान, ई उपरोक्त में से कोई नहीं। हिमालय का पर्वतीय क्षेत्र दोस्तों नवीनतम पर्वत श्रेणी है ये। उत्तर का भारत का विशाल मैदान ये भी नवीनतम है। भारत का प्रायद्वीपीय पठार, पूर्वी तटीय मैदान, तो उसका राइट आंसर प्रायद्वीपीय पठार है जो सबसे प्राचीनतम है। उसका राइट आंसर है सी। और भारत में सबसे प्राचीनतम दोस्तों अगर कोई सा पठार है तो प्रायद्वीपीय पठार ही है। आगे बढ़ते हैं।
लेकिन निम्न में से कौन रेजिडुअल पर्वत का उदाहरण है? रेजिडुअल का मतलब होता है अवशिष्ट पर्वत, और अवशिष्ट पर्वत का उदाहरण दोस्तों अरावली है भारत में। उसका राइट आंसर है अरावली, डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुड़ी, दोदाबेट्टा, अमरकंटक, महेंद्रगिरी। तो अनाईमुड़ी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी एक्सप्लेनेशन को पढ़ते हैं। अनाईमुड़ी दक्षिण भारत या प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च चोटी है। इसकी ऊंचाई छब्बीस सौ पचानवे मीटर है और यह केरल में स्थित है। ये आपको ध्यान में रखना है। और केरल कहाँ पर दोस्तों? अगर हम भारत का मैप बनाएंगे तो पश्चिम घाट में स्थित है, तो आपको ध्यान में रखना है पश्चिम घाट। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अनाईमुड़ी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। तो सी जो गुरु शिखर है, गुरु शिखर किसकी ऊंची चोटी है? तो अभी हमने पढ़ा था अरावली पर्वत श्रेणी की। अरावली पर्वत श्रेणी की गुरु शिखर सबसे ऊंची चोटी है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। अनाईमुड़ी कहाँ पर है? दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय प्रायद्वीप की सबसे ऊंची चोटी है। प्रायद्वीप का मतलब दोस्तों दक्षिण भारत। तो अगर यह कहे प्रायद्वीप भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, अगर कहे आपसे दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, आपसे कहे पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो उसका राइट आंसर होगा अनाईमुड़ी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य स्थित है। तो नर्मदा एवं ताप्ती नदियों के मध्य सतपुड़ा श्रेणी स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा बी, सतपुड़ा श्रेणी। देखिए सतपुड़ा श्रेणी के उत्तरी भाग पर नर्मदा तो दक्षिणी भाग पर ताप्ती नदी बहती है। देखिए सतपुड़ा श्रेणी इस तरह से है और उत्तर में बह रही है नर्मदा नदी यहाँ पर, और दक्षिण में बह रही है सतपुड़ा के ताप्ती नदी। तो सतपुड़ा श्रेणियाँ दोनों नदियों के मध्य में स्थित है, ये आपको ध्यान में रखना, सतपुड़ा श्रेणी। और ये दोनों नदी दोस्तों अरब सागर में गिरती हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। नर्मदा एवं ताप्ती नदी कहाँ गिरती हैं? अरब सागर में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। उत्तर से शुरू कर दक्षिण की ओर पहाड़ियों का अनुक्रम हमें लगाना है। देखिए ये पढ़ते हैं नल्लामलाई, नीलगिरी, जवादी, अन्नामलाई। तो आप देखेंगे पूर्वी घाट की पहाड़ियां हैं और पूर्वी घाट दोस्तों आंध्र प्रदेश से लेकर तमिलनाडु तक फैला हुआ है। देखिए और इसका जो क्रम है, एक बार दोस्तों मैं इसको रफ कर देता हूँ और देखिए इसका जो आप क्रम देखेंगे नल्लामलाई, जवादी, नीलगिरी, अन्नामलाई, तो इसका यह क्रम है। राइट आंसर इसका सी है।
देखिए इसका एक बार हम एक्सप्लेनेशन को अगर हम पढ़ें तो नल्लामलाई दोस्तों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के मध्य सीमा बनाती है। देखिए आंध्र प्रदेश और तेलंगाना आपको इसी क्रम में याद रखना है। जब आप पश्चिम घाट की पहाड़ियों का क्रम याद रखते हैं, ऐसे ही पूर्वी घाट की पहाड़ियों का क्रम याद रखते हैं, तो एग्जामिनर आपसे उत्तर से दक्षिण और दक्षिण से उत्तर के क्रम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो उसका राइट आंसर आपने देख लिया सी। इसका क्रम आप ऐसे ही लगा लेना या मैप आप देखेंगे तो वहाँ से इसको देखकर अरेंज कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए। उपरोक्त उच्चावच आकृतियों का पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते क्रम में लगाना है। आपको जो प्राकृतिक विभाजन है भारत का, सेकंड चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं, इसको अच्छे से मैप पे स्टडी करना है, क्योंकि एग्जामिनर आपसे उत्तर से दक्षिण, नॉर्थ से साउथ, पूरब से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, किसी भी तरह से अरेंज करने के लिए बोल सकता है। तो आपको उसी क्रम में इसको याद रखना है और ऐसे ही बार बार इसको मैप को ध्यान में रखना है। तो उसका राइट आंसर है ए। इसका जो क्रम है महादेव श्रृंखला है, फिर मैकाल पर्वत श्रृंखला है, छोटा नागपुर का पठार है और खासी की पहाड़ी है। देखिए खासी की पहाड़ी कहाँ है दोस्तों, ये पूर्वोत्तर भारत में स्थित है। तो आप लगा सकते हैं सबसे लास्ट में, तो पूर्व में यही होगा, है ना। तो आपको इसी क्रम में इसको याद रखना है। देखिए इसका एक्सप्लेनेशन अगर हम पढ़ें तो महादेव पर्वत श्रृंखला, मैकाल पर्वत श्रृंखला, छोटा नागपुर और खासी की पहाड़ियाँ, इसी क्रम में आपको याद में रखना है। और खासी की पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? मेघालय में, सबसे पूर्व में। गारो, खासी, जयंतिया, ये तीन पहाड़ियाँ मेघालय में इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे जब आप पढ़ेंगे तो गारो, खासी, जयंतिया, आपको इस क्रम में इसको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से मिलता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है कि जहाँ पर पश्चिमी और पूर्वी घाट मिलते हैं वो कौन सी पहाड़ी है। देखिए जब इस तरह से हम भारत का मैप बनाएंगे, और मैं इसी तरह से ज़्यादा <laughs> आसानी से बना पाता हूँ। यहाँ पर पश्चिमी घाट है और यहाँ पे पूर्वी घाट, ये दोनों जहाँ पर एक साथ मिलेंगे यहाँ पर दोस्तों, तो वह नीलगिरी पहाड़ियाँ, नीलगिरी पहाड़ियाँ वहाँ पर हैं। लेकिन नीलगिरी पहाड़ी भारतीय प्रायद्वीप के पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट के मिलन बिंदु पर स्थित है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। नीलगिरी पहाड़ी को ब्लू माउंटेन भी कहते हैं। देखिए नील, नील माने ब्लू, तो ब्लू माउंटेन भी बोलते हैं। और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदा बेटा। दोदा बेटा, इसको आपको ऐसे ही याद रखना है। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दोदा बेटा। और पश्चिमी घाट या प्रायद्वीप भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुड़ी। आगे बढ़ते हैं।
देखिए, दोडा बेटा चोटी कहाँ पर स्थित है? अन्नामलई पहाड़ी में, नीलगिरी पहाड़ियों में, सतपुड़ा, विंध्याचल। तो आपको अच्छे से पता है कि नीलगिरी पहाड़ियों में दोदा बेटा स्थित है। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? दोदा बेटा। और नीलगिरी क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यह पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन बिंदु पर स्थित है, दक्षिण की तरफ। तो इसका राइट आंसर है बी। आगे बढ़ते हैं। जहाँ पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट मिलते हैं वहाँ निम्नलिखित में कौन सी पहाड़ी अवस्थित हैं? तो नीलगिरी पहाड़ी अवस्थित है। देखिए कई बार ही रिपीट है क्वेश्चन और हर एग्जाम में रिपीट होता ही है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन एक कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु राज्य के मिलन पर स्थित है? तो कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, दक्षिण भारत की तरफ बढ़ेंगे आप, साउथ में जब और जाएँगे दक्षिण की तरफ, तो नीलगिरी पहाड़ियाँ, राइट आंसर है डी। आगे बढ़ते हैं। नीलगिरी पर्वतमाला जिस राज्य में स्थित है वह है। देखिए आप क्वेश्चन को पढ़ के भी एलिमिनेट कर सकते हैं। लेकिन नीलगिरी पहाड़ी आपको यह तो पता है दक्षिण भारत में है, महाराष्ट्र तो गलत हो जाएगा, उत्तराखंड गलत हो जाएगा, उड़ीसा गलत हो जाएगा, तो राइट आंसर है ए। अगर आप यह भी कंफ्यूजन में हैं नीलगिरी पहाड़ी तमिलनाडु में है, केरल में है, कर्नाटका में है, कहाँ पर है, तो आपको देखिए ऑप्शन से कितनी आसानी से आपने देखा है तमिलनाडु में स्थित है। बाकी जो तीन ऑप्शन आपके सामने है वह गलत हो जाएँगे। आगे बढ़ते हैं। भारतीय समुद्र शास्त्रियों ने अरब सागर के तल में बम्बई से पश्चिम दक्षिण पश्चिम में लगभग 455 किलोमीटर दूर एक नए 1505 मीटर ऊँचे पर्वत की खोज की। इस पर्वत का नाम क्या रखा गया? देखिए कितना मतलब क्वेश्चन घुमा के पूछा गया है, लेकिन इसका जो राइट आंसर है वो रमन सागर पर्वत है। बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक सही नहीं है? देखिए आपको क्वेश्चन को भी इत्मीनान से अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि कई बार हम क्वेश्चन को पढ़ने में गलती कर देते हैं। यहाँ पूछा गया है सही नहीं है, तो हमको ये पढ़ना है, टर्म सही नहीं है। इसमें बताना है, चार ऑप्शन है। देखिए इसमें से तीन सही होंगे और एक गलत होगा। जो एक गलत है हमको वह फाइंड करना है। पश्चिमी घाट उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है। देखिए एक को होल्ड रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। पश्चिम घाट में अनाईमुड़ी सबसे ऊँची चोटी है। देखिए आपको यह तो पता है कि पश्चिम घाट में अनाईमुड़ी सबसे ऊँची चोटी है, तो यह तो आपका राइट हो जाएगा, इसको सही करते हैं। ताप्ती नदी सतपुड़ा के दक्षिण में स्थित है। अभी हमने देखा था सतपुड़ा यहाँ पर है, इसके उत्तर में नर्मदा है और दक्षिण में क्या है, ताप्ती नदी, तो यह भी राइट हो जाएगा। नर्मदा नदी और ताप्ती नदी पुरानी रिफ्ट घाटियाँ मानी जाती है, तो यह भी राइट है। तो ये तीन तो आपके राइट हो जाएँगे, जबकि ए गलत हो जाएगा। और ये ए बहुत ही कंसेप्ट पर आधारित क्वेश्चन है। आप देखिए पश्चिमी घाट उत्तरी क्षेत्र में अपेक्षाकृत अधिक ऊंचाई पर है। दोस्तों यह ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि पश्चिमी घाट दक्षिण में ज़्यादा ऊंचाई पर है और वहीं पर ज़्यादा वर्षा होती है, इसलिए उत्तर भाग में, उत्तर महाराष्ट्र की तरफ वर्षा कम होती है वृष्टि छाया क्षेत्र की तरफ। तो यह आपका क्या हो जाएगा, गलत। तो ए ऑप्शन आपका गलत है। आप इस ऑप्शन को अच्छे से पढ़ें, ये वाला जो ऑप्शन है आपका ए, इसको अच्छे से पढ़ें और अच्छे से उसको ध्यान में रखिए। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है ये वाला क्योंकि पश्चिम घाट उत्तरी क्षेत्र में कम ऊंचाई पर है, जिसके कारण वहाँ पर दोस्तों वर्षा नहीं हो पाती है। पर्वत के जो मुख वाला है, पर्वत अभिमुख, वहाँ पर वर्षा होती है, लेकिन जो वृष्टि छाया क्षेत्र है, पर्वत विमुख या पर्वत विमुख, विमुख का मतलब पर्वत के पीछे साइड, वहाँ पर वर्षा नहीं होती। तो ए इसका राइट आंसर है। पश्चिमी घाट की ऊंचाई उत्तर से दक्षिण पर बढ़ती जाती है। देखिए ये देखिए, ये कंसेप्ट पर आधारित है दोस्तों। पश्चिमी घाट उत्तर से आएँगे दक्षिण की तरफ बढ़ेगी इसकी ऊंचाई, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसकी सबसे ऊंची चोटी केरल में स्थित अनाईमुड़ी चोटी है, जो दक्षिण क्षेत्र में स्थित है। ये आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं। भारत की निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? अरावली तो आपको पता है कई राज्यों में फैली हुई है, सतपुड़ा भी और सह्याद्री भी। तो सी इसका राइट है अजंता। अजंता का विस्तार केवल महाराष्ट्र में है। देखिए एक्सप्लेनेशन में लिखा भी है, अजंता महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। अजंता की गुफाएं भी कहाँ हैं दोस्तों? महाराष्ट्र में है। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट क्या कहलाता है? तो महाराष्ट्र एवं कर्नाटक में पश्चिमी घाट को सह्याद्री बोलते हैं, सह्याद्री कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए कूट से निम्नलिखित पहाड़ियों का दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ते हुए क्रम में लगाना है। देखिए दक्षिण से हमें उत्तर की तरफ जाना है और इसी क्रम में इनको लगाना है। तो आप पढ़ेंगे सतमूला पहाड़ियाँ, कैमूर पहाड़ियाँ, पीर पंजाल श्रेणी, नागा पहाड़ियाँ। पीर पंजाल तो आपको पता है कि सबसे उत्तर में है, तो पीर पंजाल दोस्तों सबसे उत्तर में है, तो आपको ये तो ध्यान में रखना है पीर पंजाल सबसे कहाँ पर आएगा, लास्ट में आएगा। देखिए दक्षिण से उत्तर लगाना है तो सबसे पहले दक्षिण वाली ढूंढ लो, सबसे पहले उत्तर वाली। तो सबसे उत्तर में तो आपकी पीर पंजाल है, तो तीसरे वाला पॉइंट सबसे लास्ट में आएगा। तो तीसरे वाला पॉइंट आप देखेंगे, सबसे पहले आप देखिए, देखिए यहाँ फोर है, तो ये तो ऑप्शन आपका गलत हो गया और डी वाला ऑप्शन भी गलत हो गया। देखिए ए को छोड़कर देखिए ये बी आपका आंसर आसानी से निकल आया। देखिए कितना अच्छे से क्वेश्चन हमने पकड़ लिया है। इसमें अगर हमें केवल एक ही पॉइंट पता है, पीर पंजाल। पीर पंजाल कहाँ पर दोस्तों? उत्तर में है, लद्दाख के साइड है।
काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, इस तरह से हम पढ़ते हैं उत्तर की पर्वत श्रेणी को। तो पीर पंजाल सबसे उत्तर में, तो सबसे लास्ट में यह आएगा, तो उसका राइट आंसर है बी, ये आपने देखा है। आगे बढ़ते हैं। कार्डमम पहाड़ियाँ जिन राज्यों की सीमाओं पर स्थित है वह है, तो कार्डमम पहाड़ियाँ दोस्तों केरल एवं तमिलनाडु राज्य की सीमाओं पर स्थित है। चलिए आगे देखते हैं। भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है, तो सी इसका राइट आंसर कार्डमम। भारत की सबसे दक्षिणतम पर्वत श्रेणी कौन सी है दोस्तों? कार्डमम। कार्डमम पहाड़ी भारत की दक्षिणतम पर्वत श्रेणी है। यह अन्नामलाई पहाड़ी के दक्षिण में स्थित है। यहाँ पर इलायची का अत्यधिक उत्पादन होता है, इसी कारण इसे इलायची पहाड़ी भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सेवराई पहाड़ियाँ कहाँ अवस्थित है? तो सेवराई पहाड़ी दोस्तों तमिलनाडु में स्थित है। इसका राइट आंसर है डी, तमिलनाडु। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में कौन महाराष्ट्र में स्थित नहीं है? देखिए ये आपको अच्छे से पढ़ना और आपको बताना महाराष्ट्र में कौन सी पहाड़ियाँ स्थित नहीं है। बालाघाट, हरिश्चंद्र, सतमाला, ये तीन जो ऑप्शन है ये आपके महाराष्ट्र में स्थित है, जबकि मांडव पहाड़ियाँ गुजरात में है। गुजरात की जब हम पहाड़ियाँ देखेंगे तो देखेंगे मांडव पहाड़ियाँ कहाँ है? गुजरात में है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? देखिए आपको बताना है कि कौन सा सही नहीं है। गड़जात पहाड़ियाँ, मांडव पहाड़ियाँ, नल्लामलाई पहाड़ियाँ, सेवराई पहाड़ियाँ। तो अभी हमने देखा है कि मांडव पहाड़ियाँ कहाँ पर है? गुजरात में है, तो ये आपका गलत है। बी आपका गलत हो जाएगा, तो बी को हटा दीजिए। राइट आंसर दोस्तों कौन सा का? बी, गड़जात पहाड़ी। देखिए इसी बहाने से आपको केवल देखिए आपको केवल जो गलत आंसर है वह फाइंड नहीं करना है, बल्कि आपको यह भी याद रखना है कि गड़जात पहाड़ियाँ कहाँ पर है? उड़ीसा में। अगली बार एग्जामिनर आपको पूछ सकता है कि गड़जात पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित है, तो उड़ीसा। नल्लामलाई पहाड़ियाँ कहाँ स्थित है? आंध्र प्रदेश। सेवराई पहाड़ी कहाँ स्थित है? तमिलनाडु। तो आपको यह भी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, उपर्युक्त युग्मों में कौन से सही सुमेलित है? देखिए महादेव पहाड़ियाँ मध्य भारत, मिकिर पहाड़ियाँ पूर्वोत्तर भारत। तो तीन और चार ये आपका सही है, जबकि एक और दो ये आपके गलत हैं। कार्डमम पहाड़ियाँ कहाँ पर स्थित है? केरल। तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो तीन और चार सही है आपका, आप देख सकते हैं यहाँ पर। कार्डमम पहाड़ियाँ केरल के दक्षिण पूर्व तथा तमिलनाडु के दक्षिण पश्चिम भागों में स्थित है, जबकि कोरोमंडल तट भारत के दक्षिण पूर्वी तट को कहा जाता है। तो आपको ये ध्यान में रखना है। तो ये दोनों आपको राइट है, तीन और चार। आगे बढ़ते हैं। महादेव पहाड़ियाँ भाग हैं। तो महादेव पहाड़ियाँ दोस्तों सतपुड़ा के भाग हैं। इसका राइट आंसर है ए। महादेव पहाड़ियाँ सतपुड़ा पर्वत श्रेणी का ही विस्तार है। आगे बढ़ते हैं। धूपगढ़ चोटी स्थित है। धूपगढ़ जो चोटी है दोस्तों, वो सतपुड़ा पहाड़ की या सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊँची चोटी है। तो ये आपको ध्यान में रखना है, सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊँची चोटी कौन सी है? धूपगढ़ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रामगिरी की पहाड़ियाँ इस पर्वत श्रृंखला का भाग है। देखिए, रामगिरी की जो पहाड़ियाँ हैं वो तेलंगाना में स्थित है और तेलंगाना दोस्तों ऑप्शन में नहीं दिया गया है, तो आपको ये ध्यान में रखना है। रामगिरी की पहाड़ियाँ कहाँ है? तेलंगाना में है और यह पूर्वी घाट का हिस्सा है या महेंद्र पर्वत का हिस्सा है। इसके अतिरिक्त रामगढ़ की जो पहाड़ियाँ हैं छत्तीसगढ़ के मैकाल श्रेणी में स्थित है। ठीक है, तो आपको ये दो जो पॉइंट है इनमें कंफ्यूजन हो सकता है। रामगिरी की जो पहाड़ी है वो तेलंगाना में स्थित है, जो पूर्वी घाट या महेंद्र पर्वत का हिस्सा है। दूसरा रामगढ़ या रामगिरी, जो रामगिरी की पहाड़ियाँ वो छत्तीसगढ़ में भी स्थित है। कहाँ पर? मैकाल श्रेणी में। क्योंकि मैकाल श्रेणी सतपुड़ा श्रेणी का पूर्वी भाग है, इसलिए देखिए सतपुड़ा भी दे रखा है यहाँ पे और मैकाल भी दे रखा है, तो आप इनमें कंफ्यूजन ना होकर आप ध्यान में रखना तेलंगाना और कहाँ पर है महेंद्र पर्वत। ठीक है, यहाँ पर देखिए आप स्पष्टीकरण में देख सकते हैं जो गलत है। आगे बढ़ते हैं। पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? तो इसका राइट आंसर है तेरह सौ पैंसठ मीटर। पारसनाथ पहाड़ी की ऊंचाई तेरह सौ पैंसठ मीटर है और ये कहाँ पर है? झारखंड में है, झारखंड में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। गारो, मिरी, कोल्लामलाई, डालमा। तो इसका राइट आंसर है एक तीन दो चार। गारो पहाड़ियाँ मेघालय में है, मिरी अरुणाचल प्रदेश में है, कोल्लामलाई तमिलनाडु में है, डालमा झारखंड में है। अगला क्वेश्चन, पश्चिमी घाट के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। देखिए, यह बताना कि पश्चिमी घाट यह एक भ्रंश पर्वत है। भ्रंश पर्वत का मतलब होता है ब्लॉक पर्वत है। इसका पूर्वी ढाल क्रम से नीचा होता हुआ पठार है। इसका उत्तरी खंड बेसोल्ट से निर्मित है। तो डी इसका राइट आंसर है, तीनों ही सही है। पश्चिमी घाट दोस्तों एक ब्लॉक पर्वत है और ये दो स्टेटमेंट भी सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
कोडाईकनाल किस पहाड़ी में स्थित है? तो कोडाईकनाल आपका पालनी पहाड़ी में स्थित है, तो राइट आंसर है सी। निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ियां राजस्थान में विंध्याचल पर्वत श्रेणियों का विस्तार है? इसका राइट आंसर है मुकुंदरा पहाड़ियां। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत चोटी पूर्वी घाट में अवस्थित नहीं है? उसका राइट आंसर है सलहेर। अगला क्वेश्चन है, देखिए आपको मिलाना है, ये राज्य हैं और ये सबसे ऊंची चोटी है। तो अगर आप इसको मिलाएंगे केरल, नागालैंड, उत्तराखंड, तमिलनाडु, तो केरल में दोस्तों अनाईमुड़ी, तो ए का थ्री, देखिए ए का थ्री दोस्तों कहाँ पर है? केवल इस पॉइंट में सी में, तो उसका सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए केरल में दोस्तों अनाईमुड़ी है, नागालैंड में सारामती है, उत्तराखंड नंदा देवी, तमिलनाडु दोदोबेट्टा। इनको आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़ते हैं, मध्य भारत में स्थित पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व निम्नलिखित में से कौन सा एक सही क्रम है? उसका राइट आंसर है बी, सतपुड़ा, महादेव, मैकाल और छोटा नागपुर। इसका राइट आंसर है बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सतपुड़ा क्षेत्र में स्थित श्रेणियों में से पश्चिम से पूर्व की ओर उनकी स्थिति को दर्शाने वाला निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? इसका राइट आंसर है बड़वानी की पहाड़ियां, महादेव श्रेणी, मैकाल श्रेणी। कन्याकुमारी से सटी पहाड़ियां हैं, तो उसका राइट आंसर कार्डमम पहाड़ियां। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर चाय बागान नहीं है? राइट आंसर है गिरनार। तो इस वीडियो में हमने थर्ड चैप्टर को देखा है। अगली वीडियो में दोस्तों हम पर्वत चोटी को देखेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना और बताना कि वीडियो कैसी लगी है। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद और अपनी पढ़ाई करते रहिए।